दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal. Pathaan ब्लॉकबस्टर हुए काफी दिन हो गए, लेकिन आज मैं आपको इसे लेकर एक नई जानकारी दूंगी। ऐसी जानकारी जिसके बाद pathaan बॉलीवुड के लिए एक केस स्टडी बन सकती है। केस स्टडी इस लिहाज से कि pathaan की सक्सेस की इकोनॉमिक्स में Shah Rukh Khan ने फिल्म बनाने वाले प्रोडक्शन हाउस Yash Raj प्रोडक्शन से भी ज्यादा पैसा कमा लिया। दोस्तों, Bollywood Hungama ने एक बड़ा इंटरेस्टिंग आर्टिकल लिखा है, इकोनॉमिक्स ऑफ pathaan। इसमें तफसील से बताया गया है कि pathaan फिल्म का टोटल बजट था 250 करोड़ रुपए। प्रमोशन के नाम पर तो किसी भी स्टार ने एक भी इवेंट नहीं किया, आप जानते हैं क्यों? क्योंकि दीपिका पादुकोण की इस बिकिनी ने इतना फ्री फोकट का प्रमोशन दे दिया फिल्म को कि पूछिए मत। फिर भी 20 करोड़ रुपए पीएनए में खर्च किए गए। पीएनए मतलब प्रिंट एंड एडवर्टीजमेंट, वो जो बड़े-बड़े पोस्टर्स लगाए जाते हैं उसमें 20 करोड़ रुपए खर्च हुए, यानी टोटल बजट बना 270 करोड़ का। Bollywood Hungama के मुताबिक फिल्म ने इंडिया में कमाए 545 करोड़ रुपए, दुनिया के दूसरे हिस्सों में कमाए 396 करोड़ रुपए। तो टोटल फिल्म ने कमा लिए कितने? 941 करोड़ रुपए। इसमें से इंडिया का डिस्ट्रीब्यूटर शेयर रहा 245 करोड़ रुपए, इंडिया से बाहर के डिस्ट्रीब्यूटर्स का शेयर रहा 178 करोड़ रुपए। pathaan ने 150 करोड़ रुपए सैटेलाइट और डिजिटल राइट्स बेचकर भी कमाए, 30 करोड़ रुपए म्यूजिक वगैरह से, से भी कमाए, उसके राइट्स भी बेचे जाते हैं। इसके बाद सारे खर्चे, फिल्म का टोटल बजट माइनस करके Bollywood Hungama के हिसाब से Yash Raj प्रोडक्शंस का प्रॉफिट बना, खालिस प्रॉफिट 333 करोड़। क्योंकि फिल्म के लिए शाहरुख ने फीस तो ली नहीं थी, प्रॉफिट में 60% का शेयर लिया था, मतलब जितना प्रॉफिट होगा उसका 60% शेयर मेरा, पहले से ही शर्त थी। तो इस हिसाब से Shah Rukh Khan का ऑन एन एवरेज 333 करोड़ में से 60% का ऑन एन एवरेज 200 करोड़ रुपए बनता है। तो फिर क्या pathaan के ब्लॉकबस्टर होने पर प्रोडक्शन हाउस से भी ज्यादा Shah Rukh Khan ने कमा लिए? तो क्या वाकई में इकोनॉमिक्स ऑफ pathaan में Shah Rukh Khan ने यशराज प्रोडक्शन पर बाजी मार ली? हालांकि इन आंकड़ों पर ना तो Shah Rukh Khan की टीम ने पुष्टि की है, ना प्रोडक्शन हाउस ने कुछ बोला है, लेकिन ये तो दुनिया जानती है कि ये फिल्म केवल और केवल Shah Rukh Khan के स्टारडम पर टिकी थी। दोस्तों, ये Shah Rukh Khan का स्टारडम ही था कि इतनी नेगेटिव पब्लिसिटी होने के बाद भी उन्होंने उसको अपने फेवर में ऐसे बदला कि फिल्म हिंदी फिल्म के इतिहास में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। आपको pathaan की ये इकोनॉमिक्स कैसी लगी comment बॉक्स में जरूर लिखें। चैनल को ज्वाइन भी करें और सब्सक्राइब भी।